हेलो एवरीवन, मैं हूं Nitesh Jadhav और व्हाइट बोर्ड स्टडी इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे design PDA for CFL. Context free language दिया है देखिए, तो हमें PDA डिज़ाइन करना है। W W R W belongs to A comma B bracket ये प्लस, ओके, मतलब इस लैंग्वेज की मदद से हमें Even Palindrome स्ट्रिंग मिलेगी। ओके, तो देखते हैं कैसे। ये ww r, okay, मतलब W सपोज हमने लिया ए ए बी, तो wr क्या रहेगा उसका रिवर्स बी ए ए। ओके, फिर ww r ऐसे लिखेंगे हम A A B B A A. तो अगर आप ये स्ट्रिंग देखें तो ये Palindrome स्ट्रिंग है, A A B B A A, और रिवर्स भी पड़े तो भी आपको वही मिलेगा A A B B A A. तो ये हुआ Even Palindrome, और इसकी स्ट्रिंग लेंथ की स्ट्रिंग की लेंथ भी इवन होगी, इसलिए ये हुआ Even Palindrome. तो अभी इस तरीके की आपको स्ट्रिंग मिल सकती है। देखिए A A A A B B B B, देखिए A B B A A B A A B A B A B B A, ऐसी ये इस टाइप की आपको स्ट्रिंग मिल सकती है। अभी इस एग्जाम्पल को सॉल्व करने के लिए हम जो लॉजिक यूज़ करेंगे वो लॉजिक देखिए अभी। तो सपोज अभी <clears throat> Even Palindrome में मतलब इस स्ट्रिंग के दो पार्ट हो सकते हैं। देखिए ये पहला पार्ट और ये सेकंड, ये फर्स्ट हाफ और ये सेकंड हाफ, हर स्ट्रिंग के लिए ऐसा हो सकता है। देखिए first half second half, first half second half. और अभी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस इसके लिए अगर PDA डिज़ाइन करेंगे आप तो बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। फर्स्ट हाफ में जो भी जो भी आएगा आपको पुश करना है, और सेकेंड हाफ में जो भी इनपुट रहेगा उसकी मदद से पॉप करना है। ओके, फर्स्ट हाफ में पुश ऑपरेशन और सेकेंड हाफ में pop operation. Okay, first half में पुश हाफ में पुश ऑपरेशन, सेकेंड हाफ में पॉप ऑपरेशन। ओके, तो यही लॉजिक यूज़ करके हम PDA डिज़ाइन करने वाले हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे ये जो सेंटर है, ये सेंटर डिटरमाइन करना पॉसिबल नहीं है। PDA की मदद से ये जो स्ट्रिंग का सेंटर है ये डिटरमाइन करना पॉसिबल नहीं है। ओके, तो ये सेंटर पोजीशन फिक्स करने के लिए हम हमें ये सेंटर पोजीशन नॉन डिटर्मिनिस्टिकली फिक्स करनी पड़ेगी। वो कैसे करनी है वो हम आगे देखेंगे। ओके, फिलहाल ये लॉजिक समझते हैं, पुश कैसे करना है, पॉप कैसे करना है। ओके, तो देखिए ये स्ट्रिंग मैंने ले ली A A B B A A. A को देखिए ये फर्स्ट हाफ और ये सेकेंड हाफ, इसको पुश और यहाँ पे पॉप ऑपरेशन। ए को पुश, स्टैक में Z zero initial stack symbol है, ए को पुश किया, उस जो भी आए फर्स्ट हाफ में पुश करना है, ए को पुश किया, ये बी फर्स्ट हाफ का है, इसको भी पुश किया। उसके बाद अभी सेकेंड हाफ, सेकेंड हाफ में बी आया। अभी देखिए सेकेंड हाफ में बी आया तो बी की, बी के लिए मैचिंग बी मिलेगा, पॉप कर दिया। नेक्स्ट इनपुट आया ए, ए के लिए ए मैचिंग मिला है, ए को पॉप कर दिया। नेक्स्ट इनपुट आया ए, ए के लिए ए मिला, पॉप कर दिया। ऐसे इस बी की मदद से ये भी पॉप, ये बी पॉप हो जाएगा, इस ए की मदद से ये ए पॉप हो जाएगा, इस ए इनपुट से ये इनपुट, ये ए पॉप हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये जेड ज़ीरो बचेगा, बाद में आपकी स्ट्रिंग खत्म हो जाएगी, मतलब आएगा इनपुट एप्सिलॉन, स्टैक के टॉप में रहेगा जेड ज़ीरो और ये हो जाएगी आपकी स्ट्रिंग एक्सेप्ट। और यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो सेंटर बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस एग्जांपल में। तो आप सेंटर का ऑब्जर्वेशन करें तो देखिए सेंटर से पहले और सेंटर के बाद की जो एलिमेंट है सेम है। देखिए सेंटर के पहले की और सेंटर के बाद की एलिमेंट आपको सेम मिलेगी। ए ए मिला, देखिए बी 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 बी, ये सेंटर के पहले की और सेंटर के बाद की तुरंत आपको एलिमेंट सेम मिलेगी। ओके, तो इस लॉजिक से हम एक ये केस है जिसकी मदद से हम सेंटर डिटरमाइन कर सकते हैं। ओके, तो आगे देखिए, there is no way of finding the center position. Center position find के लिए हमारे पास कोई तरीका नहीं है। Okay, so therefore center position is fixed non deterministically. Okay, तो ये जो सेंटर पोजीशन हम फिक्स करने वाले हैं ये नॉन डिटर्मिनिस्टिकली हम फिक्स करेंगे, इसलिए ये जो PDA हम ड्रॉ करेंगे ये हो जाएगा नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. और वो कैसे, तो हम अभी आगे देखते हैं। तो अभी हम ड्रॉ करेंगे हमारा PDA. तो देखिए सिंपल सा लॉजिक है, वो हम अप्लाई करेंगे। देखिए सपोज आपको <clears throat> इनपुट आया ए, स्टैक के टॉप में रहेगा आपका जेड ज़ीरो, फर्स्ट हाफ में जो भी आएगा पुश कर लेना है। इनपुट आया बी, सब आपका बी भी पहले, ए पहले आ सकता है, नहीं तो बी पहले आ सकता है, बी भी आता है तो बी को भी पुश कर लेना है स्टैक में। सपोज आपका इनपुट आया ए, आपके स्टैक के टॉप में है बी, तो उस ए को पुश कर लेना है। देखिए ये ए पुश किया, ये बी ऑलरेडी था। सपोज आपका इनपुट आया बी, लेकिन स्टैक के टॉप में है आपका ए, तो इस बी को भी पुश कर लेना है। इस बी को पुश किया, ये ए पहले था, ये पुश ऑपरेशन जो भी आए फर्स्ट हाफ में आपको पुश कर लेना है। ओके, तो अभी देखिए सपोज अभी मैंने ले ली क्यू वन स्टेट। अभी आपको सेंटर, सेंटर के लिए देखिए हमने क्या है, सेंटर के लिए एक पॉसिबिलिटी है जो फिक्स रहेगी। ये सेंटर के पहले की एलिमेंट और सेंटर के बाद की एलिमेंट सेम रहती है। ओके, मतलब आपका इनपुट आएगा ए और स्टैक के टॉप में रहेगा ए, तो वो आपका सेंटर हो सकता है। ओके, इनपुट आया ए, स्टैक के टॉप में है, सॉरी इनपुट आया बी, स्टैक के टॉप में ऑलरेडी बी रहेगा, तो वो आपका सेंटर हो सकता है। तो अभी देखिए समझते हैं। देखिए सपोज अभी आपका इनपुट आया ए, आपके स्टैक के टॉप में है ए, ओके, तो ये सेंटर आपने क्रॉस कर लिया। ओके, फिर आपको परफॉर्म करना है पॉप ऑपरेशन। नहीं तो ऐसा भी हो सकता है फर्स्ट हाफ में भी आपका ए के बाद ए आ सकता है, ऐसी भी पॉसिबिलिटी है। देखिए फर्स्ट हाफ में भी आपका ए के बाद ए आ सकता है, तो उसको भी यहाँ पे रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। तो देखिए मैंने इनपुट आया ए, स्टैक के टॉप पे है ए, लेकिन हम यहाँ पे कौन सा ऑपरेशन करेंगे, पुश ऑपरेशन। ओके, तो ये हुआ हमारा नॉन डिटर्मिनिस्टिक। देखिए इनपुट ए, यहाँ पे भी इनपुट ए, स्टैक के टॉप पे ए, यहाँ पे भी स्टैक के टॉप पे ए, लेकिन हम यहाँ पे दूसरी स्टेट पे जा रहे हैं, यहाँ पे पॉप ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं और यहाँ पे हम उसी स्टेट पे रह रहे हैं और यहाँ पे हम पुश ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसे कहते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. ओके, ये सिचुएशन सेम है लेकिन मूव्स, ये ट्रांजिशंस अलग अलग है, ऑपरेशंस अलग अलग परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसे कहते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. ओके, तो देखिए बी के साथ भी ऐसा ही होगा। देखिए आपका सपोज आया इनपुट बी, स्टैक के टॉप पे भी है बी, तो आपका ये सेंटर हो सकता है। देखिए ये सेंटर का सेम रहता है, हम मैंने आपको बोला है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे क्या परफॉर्म करेंगे, पॉप ऑपरेशन। बी की मदद से बी को पॉप कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे बी की मदद से बी को पॉप किया, ए की मदद से ए को पॉप किया, ऐसा करते जाते हैं। ओके, तो सेंटर हमने, ये सेंटर हमने क्रॉस कर लिया, इसलिए हमने पॉप ऑपरेशन किया। ओके, लेकिन आपका फर्स्ट हाफ, फर्स्ट हाफ जो रहता है उसमें भी बी के बाद बी आ सकता है। देखिए इनपुट आया बी, स्टैक के टॉप पे रहेगा बी, आप करेंगे पुश ऑपरेशन। ओके, यहाँ पे भी देखिए सेम केस है, इनपुट बी, यहाँ पे भी इनपुट बी, स्टैक के टॉप पे बी, यहाँ पे भी स्टैक के टॉप पे बी, लेकिन यहाँ पे ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म कर रहे हैं, पॉप ऑपरेशन, और जा रहे हैं हम क्यू वन स्टेट को। यहाँ पे ऑपरेशन कौन, सेम सिचुएशन है, लेकिन ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म किया, पुश ऑपरेशन, और स्टेट भी सेम है। ओके, तो इसे कहते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. सिचुएशन सेम है लेकिन मूव्स अलग अलग है, ऑपरेशन अलग अलग परफॉर्म कर रहे हैं। ओके, तो इसे करते कहते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. यही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, तो उसके बाद अभी देखिए फर्स्ट हाफ में सब जो भी आए पुश करना है, सेकेंड हाफ शुरू हुआ तो मैच करके पॉप करना है। ओके, तो देखिए आपको नंबर सेकेंड हाफ में ए आएगा तो स्टैक के टॉप में उसके लिए मैचिंग ए रहेगा तो पॉप करना है। सेकेंड हाफ में आपको इनपुट बी आएगा तो स्टैक के टॉप में उसको मैचिंग बी मिलेगा, क्योंकि ये Even Palindrome है तो मैच तो आपको मिलेगा, इसलिए ये पॉप ऑपरेशन। तो ए की मदद से एस को पॉप कर लेंगे, बी की मदद से बी को पॉप कर लेंगे। पॉप करने के बाद आपकी स्ट्रिंग हो जाएगी ख़त्म। ओके, स्ट्रिंग ख़त्म हो जाएगी तो आपका इनपुट आएगा एप्सिलॉन, तब स्टैक के टॉप में रहेगा आपका जेड ज़ीरो। जेड ज़ीरो को ऐसे रखना है, मतलब नो ऑपरेशन परफॉर्म करके हम जाएंगे फाइनल स्टेट को, और ये हो गया आपका Acceptance by Final State. देखिए बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। फर्स्ट हाफ में पुश ऑपरेशन स्ट्रिंग के और स्ट्रिंग के सेकेंड हाफ में पॉप ऑपरेशन। ओके, और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कौन सी है यहाँ पे, तो <clears throat> इनपुट आया है स्टैक के टॉप पे ए रहेगा तो पॉप करेंगे, अगर ये इनपुट सेकेंड हाफ का हो तो पॉप ऑपरेशन। लेकिन यहाँ पे भी सेम सिचुएशन, इनपुट आया है स्टैक के टॉप पे ए, लेकिन अगर ये फर्स्ट हाफ का पार्ट रहेगा इनपुट का तो यहाँ पे पुश ऑपरेशन, फर्स्ट हाफ में पुश ऑपरेशन, सेकेंड हाफ में पॉप ऑपरेशन। ओके, तो देखिए फर्स्ट हाफ में जो भी इनपुट आएगा पुश कर लिया, सेकेंड हाफ सेकेंड हाफ शुरू हो गया, मतलब हमने सेंटर क्रॉस कर लिया। ओके, तो उसके बाद हमने पॉप ए के लिए एक ए को पॉप करेंगे, बी के लिए बी को पॉप करेंगे। इस तरह से सभी एज ए की मदद से एज पॉप हो जाएंगे, बी इनपुट की मदद से स्टैक में से बीज पॉप हो जाएंगे और आपकी स्ट्रिंग हो जाएगी खाली। ओके, इनपुट हो जाएगा ख़त्म। ओके, तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है और आप ये यूज़ कर सकते हैं। अभी देखिए ये जो ये जो हमने PDA ड्रॉ किया तो उसी के ट्रांजिशंस यहाँ पे लिखे। देखिए सेम ट्रांजिशन है, इनपुट आया ए, स्टैक के टॉप पे जेड जीरो पुश किया, ए को पुश किया, बी आया इनपुट स्टैक के टॉप पे जेड जीरो बी को पुश किया। देखिए ये ट्रांजिशन ये हुआ ये हुआ। अभी देखिए ये क्यू जीरो पे हम इनपुट आया ए स्टैक के टॉप पे ए को पुश किया, इनपुट आया ए स्टैक के टॉप पे है ए को पुश किया। ओके ना, इसकी इस कंडीशन में और भी एक पॉसिबिलिटी देखिए, इनपुट आया ए स्टैक के टॉप में है ए, देखिए इनपुट आया ए स्टैक के टॉप में है ए, लेकिन ऑपरेशन कौन सा किया, पॉप ऑपरेशन। तो यहाँ पे Q zero to Q one पहुँचे। देखिए क्यू ज़ीरो टू हम पहुँचे क्यू वन स्टेट और ऑपरेशन किया पॉप। ओके, तो ये सिचुएशन सेम है, यहाँ पे भी सिचुएशन सेम है, लेकिन ऑपरेशन अलग अलग, मूव्स अलग अलग, ट्रांजिशन अलग अलग हो सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे पुश ऑपरेशन किया, यहाँ पे भी पुश ऑपरेशन किया, यहाँ पे पुश ऑपरेशन, यहाँ पे पॉप ऑपरेशन, यहाँ पे भी सेम सिचुएशन, इनपुट भी बी है, स्टैक के टॉप पे बी है, लेकिन यहाँ पे क्या किया, पुश किया, यहाँ पे क्या किया, पॉप किया। तो इसे बोलते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. ओके, तो इसीलिए ये हमारा PDA नॉन डिटर्मिनिस्टिक हुआ। Okay, so non deterministic PDA में क्या होता है, multiple moves under a situation. Situation एक ही है लेकिन मूव्स कितने हैं, मल्टीपल। सिचुएशन एक ही है लेकिन मूव्स कितने हैं, मल्टीपल। देखिए हम Q1 को जा रहे हैं, या कि ए के ए के साथ हम Q0 पे ही रह रहे हैं। ओके, इनपुट ए स्टैक के टॉप पे ए, इनपुट ए स्टैक के टॉप पे ए, हम जा रहे हैं Q1 पे, यहाँ पे हम जा रहे हैं सेल्फ को। ओके, तो सिचुएशन एक ही है, सिचुएशन एक ही है, लेकिन ऑपरेशन अलग अलग परफॉर्म कर रहे हैं, pop operation, push operation. Okay, तो ये हुआ हमारा नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. ओके, तो ये सभी ट्रांजिशंस यहाँ पे मैंने रिप्रेजेंट किए हैं, आप रेफर कर सकते हैं। जो ऊपर डाय PDA के डायग्राम के ट्रांजिशन है वही सभी ट्रांजिशंस यहाँ पे लिखे हैं। ओके, सिर्फ इसकी वजह से हो जाता है नॉन डिटर्मिनिस्टिक PDA. अभी आगे हम इस लैंग्वेज से जनरेट होने वाली एक स्ट्रिंग लेंगे और उस स्ट्रिंग को हम इस PDA की मदद से एक्सेप्ट कर, कैसे होगी वो स्ट्रिंग एक्सेप्ट वो देखेंगे। अभी देखिए आपके मन में एक डाउट आ सकता है, तो देखिए यहाँ पे इनपुट ए है, स्टैक के टॉप पे क्या है ए, हमने किया पुश, Q0 पे मिला था ये सब। यहाँ पे भी Q0 पे इनपुट ए मिला, स्टैक के टॉप पे है, लेकिन स्टैक के टॉप पे क्या है ए, लेकिन हमने ऑपरेशन कौन सा किया, पॉप ऑपरेशन। यहाँ पे सेम सिचुएशन में पुश ऑपरेशन, यहाँ पे सेम सिचुएशन में पॉप ऑपरेशन। तो स्ट्रिंग एग्जीक्यूट करने के टाइम कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना, वो PDA को कैसे पता चलेगा कि कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है। ओके, तो इसको हम समझने के लिए एक स्ट्रिंग लेंगे और इसका इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन हम रिप्रेजेंट करेंगे, तब आपको डिटेल में पता चल जाएगा कि PDA कैसे एग्जीक्यूट होता है, ये स्ट्रिंग कैसे एग्जीक्यूट होगी। ओके, तो देख, क्योंकि देखिए इस स्ट्रिंग में ये ये है हमारा हाफ। ओके, ये फर्स्ट हाफ और ये सेकंड हाफ, फर्स्ट हाफ में पुश और सेकंड हाफ में पॉप करेंगे, लेकिन यहाँ पे सेंटर कैसे हम सेंटर में पॉसिबिलिटी क्या रहती है, सेंटर अपना कंपलसरी कैसा रहता है, ये मैचिंग रहता है, ए के लिए ए मैचिंग मिलेगा, तो ये आपका सेंटर से पहले और सेंटर के बाद की एलिमेंट सेम ही रहती है। ओके, ये कंफर्म है, लेकिन फर्स्ट हाफ में भी आपको ऐसी सिचुएशन मिल सकती है। ओके, तब क्या करना है, तब ये PDA कैसे वर्क करता है, तो वो हम समझे समझेंगे इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन की मदद से। ओके, तो देखिए अभी मैंने हम इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन देखिए कैसे लिखते हैं।
क्यू ज़ीरो ये हमारा इनिशियल स्टेट। ओके, हमें स्ट्रिंग कौन सी एक्सेप्ट करनी, तो ये स्ट्रिंग इनपुट स्ट्रिंग है, तो ये इनपुट टेप समझिए आपका, तो पूरी स्ट्रिंग यहाँ पे रिप्रेजेंट करने की। और यहाँ पे आपके स्टैक में जो भी रहेगा वो आपके स्टैक के सिंबल यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है। मतलब अभी इनिशियली आपके स्टैक में क्या है, जेड ज़ीरो। तो अभी देखिए ये स्टेप बाय स्टेप हम एग्जीक्यूट करेंगे। देखिए क्यू ज़ीरो स्टेट पे इनपुट क्या है, ए, स्टैक के टॉप पे क्या है, जेड ज़ीरो। देखिए क्यू ज़ीरो स्टेट पे इनपुट ए, स्टैक के टॉप पे जेड ज़ीरो, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, पुश ऑपरेशन। ओके, और कौन से स्टेट पे पहुंचे, क्यू ज़ीरो पे। ओके, तो हम पहुंचे क्यू ज़ीरो स्टेट पे, ऑपरेशन कौन, ये इनपुट ए रीड किया और पुश किया हमने ए, तो यहाँ पे स्टैक में हो जाएगा आपका ए जेड ज़ीरो। ओके, और ये ए हमने स्कैन किया है, रीड किया है एज ए इनपुट। ओके, तो इसको छोड़ के बाकी के एज हमने लिख लिए। ओके, तो ये हुई हमारी फर्स्ट स्टेप। अभी देखिए सेकेंड स्टेप, इनपुट कौन सी स्टेट पे, क्यू ज़ीरो पे इनपुट ए और स्टैक के टॉप पे ए। अभी देखिए क्यू ज़ीरो स्टेट पे इनपुट ए, स्टैक के टॉप पे ए, क्यू ज़ीरो पे और एक पॉसिबिलिटी देखिए, इनपुट ए स्टैक के टॉप पे ए। ओके, अभी यहाँ पे दो दो ट्रांजिशन है इस सिचुएशन में। ओके, तो दोनों ट्रांजिशंस हम लिखेंगे, दोनों पॉसिबिलिटीज लिखेंगे। ओके, ये पॉसिबिलिटी कब लेते हैं हम, जब सेंटर को क्रॉस किया है तब। तो यहाँ पे मैंने लिखा सेंटर, सेंटर के बाद की पॉसिबिलिटी है। और ये सिचुएशन कब का है, जब हम सेंटर के पहले रहेगा ए तब, नॉट सेंटर या बिफोर सेंटर आप बोल सकते हैं, बिफोर सेंटर। ओके ओके, तो दोनों पॉसिबिलिटीज़ लेनी पड़ेगी। तो देखिए, तो पहले एक एक लिख के लेते हैं। तो क्यू ज़ीरो ये सेंटर के पहले की possibility, Q zero input A और स्टैक के टॉप पे ए, तो कौन सा ऑपरेशन होगा, पुश ऑपरेशन। ओके, और कौन से स्टेट पे जाते हैं घूम के, क्यू ज़ीरो पे, इसलिए यहाँ पे आएगा Q zero. Okay, push operation perform किया। ओके, ये इनपुट ए पुश हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ए ए जेड ज़ीरो। देखिए A Z zero as it is, और ये ए को हमने स्टैक में पुश किया, और यहाँ पे सिर्फ बचेगा ए ए। ये ए ऑलरेडी स्कैन हुआ है, ये बाकी के दो एन ए मैंने यहाँ पे लिख दिए, ये ट्रांजिशन परफॉर्म किया। अभी ये ए अगर सेंटर के बाद का रहेगा तो ये ट्रांजिशन परफॉर्म होगा, ये ऑपरेशन परफॉर्म होगा, तो उसको लिखता हूँ मैं यहाँ पे।
देखिए इनपुट Q0 पे इनपुट A, stack के टॉप पे A, pop operation करना है। Q0 पे इनपुट Q0 पे इनपुट A, stack के टॉप पे A, pop operation करना है। हम कहाँ पहुँचते हैं देखो Q1 पे, इसीलिए लिखा मैंने यहाँ पे Q1। Okay, उसके बाद अभी क्या हुआ, इस A की मदद से इस A को पॉप कर लिया तो यहाँ पे सिर्फ रहेगा Z0। देखिए इस A से ये A pop हुआ, ये ऑपरेशन परफॉर्म किया। ओके, तो यहाँ पे रहेगा ये A as a input scan कर लिया तो सिर्फ दो ही A बचेंगे। ओके, तो ये हुआ। उसके बाद आगे देखिए, अभी देखिए Q1 पे इनपुट A और स्टैक के टॉप पे Z0। देखिए Q1 पे इनपुट A लेकिन स्टैक के टॉप पे आपको Z0 नहीं मिलेगा। ओके, तो ये ट्रांजिशन आपको यहाँ पे डिफाइंड ही नहीं किया है। ओके, तो आप ये ट्रांजिशन एग्जीक्यूट हो ही नहीं सकता। ओके, तो ये हो जाएगा आपका डेड कॉन्फ़िगरेशन। Q1 पे इनपुट A मिलेगा लेकिन स्टैक के टॉप पे Z0 नहीं मिलेगा। देखिए इनपुट A है लेकिन स्टैक के टॉप पे Z0 है क्या कहीं पे? नहीं, तो ये डेड कॉन्फ़िगरेशन हो गया। तो हमें इसको आगे कंटिन्यू करना है। देखिए अभी Q0 पे इनपुट A, stack के टॉप पे A। देखिए Q0 पे इनपुट A, stack के टॉप पे A। यहाँ पे भी दो सिचुएशन आएगी, ये सेंटर के बाद और ये सेंटर से पहले। ओके, तो कौन सा हो सकता है हम देखेंगे। ओके, देखिए बिफोर सेंटर, ये हुआ हमारा आफ्टर सेंटर का सिचुएशन। तो बिफोर सेंटर अगर कंसीडर किया हमने तो ये पुश ऑपरेशन होगा। देखिए Q0 input A और स्टैक के टॉप पे A, Q0 state पे इनपुट A, stack के टॉप पे पुश ऑपरेशन। ओके, तो घूम के Q0 पे ही जाना है तो यहाँ पे आएगा Q0। Okay, तो पुश हो जाएगा ये A, तो यहाँ पे आएगा A A A Z0। देखिए ये A यहाँ पे पुश हो गया और यहाँ पे क्या बचा है, सिर्फ एक सिंगल A बचा है। ओके, तो ये हुआ ट्रांजिशन बिफोर सेंटर। अभी यहाँ ये ट्रांजिशन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। ओके, अभी आफ्टर सेंटर अगर ये ट्रांजिशन कंसीडर किया, देखिए Q0 पे इनपुट A, stack के टॉप पे A, Q0 पे इनपुट A, stack के टॉप पे A, कौन सा ऑपरेशन, पॉप ऑपरेशन। कौन सी स्टेट पे पहुँचे, Q1 state पे, तो यहाँ पे लिखा Q1। Okay, operation कौन सा है, पॉप ऑपरेशन। ओके, तो इस A की मदद से ये A pop हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा सिर्फ एक A और यहाँ पे मिलेगा आपको A Z0। Okay, उसके बाद <clears throat> अभी देखिए इसको आगे सॉल्व करेंगे।
यहाँ से फिर दो सिचुएशन आने वाले हैं। देखिए अभी before centre after centre, A C B C ऐसे लिखा है मैंने, बिफोर सेंटर आफ्टर। अगर Q zero A in Q zero पे इनपुट ए और स्टैक के टॉप पे ए, देखिए क्यू ज़ीरो ये स्टेट पे इनपुट ए और स्टैक के टॉप पे ए, तो क्या ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, पुश ऑपरेशन। ओके, तो देखिए पुश ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो घूम के हम क्यू ज़ीरो स्टेट पे ही पहुँचे, इसलिए लिखा Q zero A as a input read किया तो मतलब यहाँ पे रहेगा एप्सिलॉन और ए को हमने पुश किया है तो ये ए हमारा पुश हो जाएगा। तो यहाँ पे आएंगे ये तीन और ये चौथा ए, ये ए और ये बाकी के तीन ए जेड ज़ीरो यहाँ पे लिखा। ओके, तो ये हुआ ये ऑपरेशन। ओके, अभी सेकेंड केस में देखिए, ये यहाँ पे लिखता हूँ मैं एरो करके, आफ्टर सेंटर अगर रहेगा, आफ्टर सेंटर अगर रहता है तो देखिए क्यू ज़ीरो पे आपका आया ए, स्टैक के टॉप पे है आपका ए और पॉप ऑपरेशन करना है। तो देखिए कौन सी स्टेट पे पहुँचे आप, क्यू वन पे। यहाँ पे कौन सी स्टेट पे पहुँच रहे हैं आप, क्यू वन पे, इसलिए मैंने लिखा यहाँ पे क्यू वन। ओके, और ऑपरेशन कौन सा परफॉर्म हो रहा है, पॉप ऑपरेशन। ओके, तो A as a input read किया, फिर यहाँ पे कुछ भी नहीं बचेगा, ऑलरेडी ए स्कैन हुआ, रीड हुआ। ओके, उसके बाद ए की मदद से एक ए को पॉप किया तो आपका बचेगा ए ए जेड ज़ीरो। यहाँ पे ए ए जेड, इस ए की मदद से ए को पॉप किया, देखिए pop operation A A Z zero बचेगा। ओके, तो और आगे देखते हैं जिसको क्यू ज़ीरो पे इनपुट एप्सिलॉन, देखिए क्यू ज़ीरो पर कहीं पे इनपुट एप्सिलॉन का ट्रांजिशन है क्या, नहीं। देखिए क्यू ज़ीरो पे कहीं पे भी इनपुट एप्सिलॉन का ट्रांजिशन नहीं है। ओके, इसका मतलब ये डेड कॉन्फ़िगरेशन हो गया, ये यहाँ पे फेल हो जाएगा। उसके बाद क्यू वन पे एप्सिलॉन, क्यू वन पे एप्सिलॉन इनपुट, यस देखिए क्यू वन पे एप्सिलॉन इनपुट है, लेकिन स्टैक के टॉप में क्या है, ए, यहाँ पे स्टैक के टॉप में क्या है, जेड ज़ीरो। ओके, तो इस केस को भी एग्जीक्यूट करने के लिए हमारे पास कोई ट्रांजिशन नहीं है। ओके, तो ये भी हो जाएगा आपका डेड कॉन्फ़िगरेशन। ओके, तो फिर से हम चलते हैं वापस, तो यहाँ तक ये, ये साइड हमारी बाकी है। देखिए यहाँ पे मैं पार्टीशन करता हूँ देखिए समझने के लिए। ओके, तो ये साइड बाकी है तो इसको चेक करते हैं। देखिए अभी हाँ, इसको अभी इसको आगे हमें कंटिन्यू करना है। Q1 स्टेट पे इनपुट A और स्टैक के टॉप पे A। देखिए Q1 स्टेट पे इनपुट A और स्टैक के टॉप पे A, कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, पॉप ऑपरेशन। ओके, तो देखिए फिर से हम Q1 पे पहुंचेंगे घूम के। देखिए Q1 स्टेट पे पहुंचे हम, A एज ए इनपुट लिया, स्टैक के टॉप पे A था, इस A को हमने पॉप कर दिया। ओके, तो यहाँ पे आपका इनपुट ख़त्म हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे आया एप्सिलॉन। ओके, उसके बाद आपका इस A की मदद से ये A पॉप हो गया, फिर आपका बचेगा Z0, तो यहाँ पे बचा आपका Z0। ओके, तो अभी आगे परफॉर्म Q1 स्टेट पे इनपुट एप्सिलॉन और स्टैक के टॉप पे Z0। देखिए यहाँ पे है Q1 स्टेट पे इनपुट एप्सिलॉन, स्टैक के टॉप पे Z0, Z0 को एज इट इज़ रख के आप पहुँचेंगे फाइनल स्टेट पे। ओके, तो देखिए Q1 स्टेट पे इनपुट आया एप्सिलॉन और स्टैक के टॉप में Z0 है, तो ये ऑपरेशन आप परफॉर्म, ये ट्रांजिशन आप परफॉर्म करेंगे तो आप पहुंचेंगे कौन सी स्टेट पे, देखिए Q2 स्टेट पे पहुंचते हैं। Q1 पे इनपुट एप्सिलॉन, स्टैक के टॉप पे Z0, आप पहुंचे Q2 स्टेट पे जो आपकी फाइनल स्टेट है। ओके, <clears throat> यहाँ पे आपका इनपुट ख़त्म हो चुका है और आपके स्टैक में Z0 वैसे ही रखा है, नो ऑपरेशन था ना, तो Z0 वैसे ही रहा, नो ऑपरेशन परफॉर्म किया और हम हो गए, हम पहुंच गए फाइनल स्टेट को। ओके, तो ये हो गया एक्सेप्ट। तो हमारी ये ए ए ए जो स्ट्रिंग है ये इस तरीके से एक्सेप्ट होगी। ओके, तो ये जो हमारा कन्फ्यूजन है, ये जो कन्फ्यूजन नहीं बोल सकते, ये डाउट आ सकता है। तो यहाँ पे सेम सिचुएशन, यहाँ पे सेम सिचुएशन, फिर ये ऑपरेशन परफॉर्म करेगा PDA या ये ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, तो इस तरीके से वो दोनों ऑपरेशन, दोनों ट्रांजिशन परफॉर्म करता है। ओके, उसमें से जो गलत ट्रांजिशन होता है, जो गलत मूव होता है वो आगे जाके फेल हो जाता है। ये डेड कॉन्फ़िगरेशन, देखिए ये यहाँ पे डेड हो गया, आगे जा फाइनल स्टेट पे पहुंचा नहीं, ये भी फाइनल स्टेट पे पहुंचा नहीं। ओके, लेकिन जो करेक्ट आपकी मूव होगी वो आपको फाइनल स्टेट पे ले जाएगी। ओके, तो इस तरीके से PDA वर्क करता है। तो <clears throat> ये हुआ इंस्टेंटेनियस डिस्क्रिप्शन फॉर स्ट्रिंग। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.